चलिए खबरों में बात कर लेते हैं अब बल्लभगढ़ में मचे आवारा जानवरों और पशुओं के आतंक के बारे में। शहर में आवारा जानवरों का आतंक देखने को मिला है। सरकारी अस्पताल में रेबीज के टीके तक नहीं है। इसी का एक नज़ारा आज फिर देखने को मिला जब दो लोग लहूलुहान अवस्था में बल्लभगढ़ के सरकारी अस्पताल पहुंचे, लेकिन वहां पर रेबीज के टीके ही उपलब्ध नहीं थे। आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है नज़ारा बल्लभगढ़ के सिविल अस्पताल स्थित इमरजेंसी वार्ड का है, जहां पर दो नए लोग लहूलुहान अवस्था में पहुंचे और उन्हें जानकारी मिली कि दोनों ही लोगों को कुत्ते ने काटकर घायल किया है। बता दें कि 20 मार्च को ही बल्लभगढ़ की राजीव कॉलोनी में आवारा कुत्तों द्वारा 3 वर्षीय मासूम बच्ची को लहूलुहान कर बुरी तरह से घायल करने का वाकया भी अभी सामने आया था, जिसे लोग भूल नहीं पाए हैं। और आज फिर बल्लभगढ़ सिविल अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में एक महिला और एक युवक को लहूलुहान अवस्था में लाया गया, जहां उन्होंने बताया कि दोनों को ही आवारा कुत्तों ने काटकर घायल किया है। वहीं इन घायलों में से एक महिला विमला ने बताया कि कुत्ते के काट खाने की वजह से वे आहत हैं। वहीं बल्लभगढ़ सिविल अस्पताल में तो कुत्ते के काटने पर लगाए जाने वाले रैबिज के इंजेक्शन ही नहीं है, जिसके लिए उन्हें अच्छी खासी जेब ढीली कर बाहर से प्राइवेट इंजेक्शन खरीद कर लगवाने पड़ेंगे। वहीं इस विषय में अस्पताल के डॉक्टरों से बात करने की कोशिश की तो कहीं से कोई संतोषजनक जवाब सामने नहीं आया।
खड़ी ही जैसे चुपचाप पीछे से आ गया, भौंका ना कुछ ना, अचानक एकदम झटका सा लगा मेरे को तो देखे तो कुत्ता खा के भग गया एकदम।
हम्म। शहर में आए दिन कुत्तों के खाने के मामले सामने आ रहे हैं, तो कुछ किया जाना चाहिए सरकार की ओर से, नहीं किया जाना?
और पत्थर मारा बेटा, मैं तो बड़ी बूढ़ी हूँ, तो पत्थर मारा तो भग गया, मैं क्या करूँ अकेली।
शहर में आए दिन ऐसे मामले आ रहे हैं तो सरकार को कुछ करना चाहिए, नहीं करना चाहिए?
करना चाहिए जब गवर्नमेंट में पता तुम इंजेक्शन भी नहीं लगा रहे सरकारी हॉस्पिटल में, बताओ इंजेक्शन भी नहीं है, बताओ।
यहाँ इंजेक्शन भी नहीं है
कहाँ ये लेके आया हूँ।
लेकर आए
तो बाहर बाहर से लेकर आना पड़ेगा।
ये 270, ये 270 रुपये।
ले आए अभी 300 रुपया का, कोई गरीब आदमी का।
300 रुपये का लेकर आए हैं।
हाँ
सरकारी अस्पताल में इंजेक्शन भी नहीं है।
नहीं, इंजेक्शन नहीं है, मना कर रही है मैडम, उन्होंने कह रही है नहीं, ख़त्म हो रहे हैं।
क्या कहते हैं डॉक्टर? तो सरकार को इस ओर कदम उठाना चाहिए या नहीं उठाना चाहिए?
उठाना चाहिए, उठाना चाहिए ना, टीके तो लगने चाहिए ना,
और जो कुत्ते खाते हैं इन पर भी कोई ना कोई कार्रवाई होनी चाहिए।
और का उनकी भी होनी चाहिए कार्रवाई, पकड़े जाने चाहिए कुत्ते।
ठीक।
24 अप्रैल।
कब कहाँ जा रहे थे?
अभी ड्यूटी जा रहे थे,
पीछे से आया चुपचाप, चुपचाप आया था।
काट लिया। हाँ, चुपचाप आया, काट के चल लिया।
तो आप ये आप
काटने के बाद चिल्लाया कुत्ता।
काटने के बाद चिल्लाया था।
हाँ,
आपके पैर में इतना खून कैसे निकला है?
कुत्ता काटने से।
सारा फाड़ दिया था पैर।
हम्म।
कुत्तों पर।